Subscribe the technicalz YouTube channel and press the bell icon to watch our latest technology videos first of all दोस्तो अगर आप Google का कोई भी प्रोड़क्ट यूज करते हैं चाहे वो AdSense हो, AdMob हो या Double Click हो आप Google का कोई भी प्रोड़क्ट यूज करते हैं तो आपको एक mail जरूर आई होगी जिसके अंदर लिखा हुआ होगा Important Update About The General Data Protection Regulation GDPR दोस्तो यकीने इस mail ने आपको परिशान किया होगा क्योंकि आपने GDPR का पहले ना नाम सुना होगा और नाहीं इस चीज के बारे में जानते होंगे तो अचानक से आपको email आ गई है तो आप परिशान जरूर हुए होगे कि ये क्या है और क्या चेंजिस आने वाले हैं Google AdSense के अंदर तो दोस्तो ये क्या चीज है अगर आप इसके बारे में जाना चाते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा असलाव अलेकम दोस्तो मेरा नाम है हदर और चली शुरू करते हैं टेक की बार टेकनिकल सी के साथ अब दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जीडि पियार है क्या दोस्तो 26 अपरिल 2016 को यॉर्पिया यूनिन की जानें से कानून पास किया गया था और वो कनून जो है वो स्टार्ट होना है 25 माई 2018 से तो इसलिए दोस्तो आपको ये एमेल रेसीव हुई है गूगल की तरफ से क्योंकि उसमें आप गूगल का कुछ अगर प्रोड़क्ट यूज कर रहे हैं तो आपके ओपर भी वो कनून लागू होता है और उसमें उन्हें ने कहा था कि जितनी भी औरजनाइजेशन कमपनीज है अगर वो इस कानून को फालो नहीं करेंगी तो उनको 20 मिलियन डॉलर या उनकी एक साल की जो इंकम होगी उसके 4% जो है वो फाइन किया जाएग या उनकी कमपनी को परमनें टर्मिनेट भी किया ज करते हैं सु दोस्तों क्योंकि यह कानून गूगल पर भी लागू होता है तो इसलिए गूगल ने अपने जो अपडेट्स हैं जो अपनी टाम्स एंड कंडिशन हैं उनमें कुछ अपडेट लाई है और उसमें ने यह कहा है कि आप जो भी यूजर का डेटा क्लेक्ट करते ह वो डेटा अगर यूजर की पर्मिशन के बिना आप कलाइट करते हैं या उसका कुछ भी मिस यूज़ करते हैं तो उस लिहाद से आपका जो अकाउंट होगा जो भी आप यूज़ कर रहे होंगे गूगल का प्रोड़क्ट चाहे वो एडमोब होगा एडसेंस होगा यह डबल को आप जानते होंगे आप अपने अप्लीकेशन के अंदर यूज़ करते हैं आडमोब को और एडसेंस तो आप यूज़ करते ही होंगे तो ऊब अगर आपका यूच्टव चैनल है तो उस पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि दोस्तो आपका यूट्यूब चैनल है उस पर आप किसी भी यूजर कर डेटा इसे कॉलेक्ट होता है तो आप कभी कोई कियोगी तो यूजर की डेटा स्टोरेज की परमिशन मांगी यूजर की location वगेरा वगेरा ऐसे user से permission ली जाती है तो दोस्तों वो यो user के data collect किया जाता है apps के जरीए उन data का क्या इस्तमाल होता है बाद अकौट आपको air दिखाने के लिए इस्तमाल होता है या कुछ भी आगे company को sale किया जाता है तो दोस्तों अब अगर किसी भी application के अंदर आप user का data collect करते हैं और उसका misuse करते हैं अगर आप एक app developer हैं तो आपका Admob का account होगा वो permanently disable कर दिया जाएगा इसी तरह दोस्तों अगर बात की जाए website की तो आपने देखा होगा जब भी आप कोई website open करते हैं तो कुछ website के नीचे यहां पर लिखा हुआ आता है कि हम आपकी cookies जो है वो save करेंगे या कुछ website के नीचे लिखा हुआ नहीं आता लेकिं वो आपकी cookies जो हैं वो save कर रहे होती है तो इसी तरह दोस्तों वो भी आपका जो data होता है जो आप सर्च करते हैं वो सेव कर रही होती है अगर उस डेटे का वो गलत इस्तमाल करती है तो उनको भी पनल्टी हो सकती है उनका एडसेंस का अकाउंट भी डिसेबल हो सकता है या फिर वो डबल कलिक यूज कर रहे हैं तो भी डिसेबल हो सकता है तो दोस्तों ये थी सिंपल सी बात ये GDPR जो है ये उनके लिए है जो अप्लिकेशन या वैबसाइट वगएर या गूगल को कोई और परोड़क्ट यूज करते हैं अगर आपका एक चैनल है यूटूब का तो आपको कोई भी परिशानी की जरूरत नहीं है GDPR से रिलेटेड क्योंकि ये यूर्पियन कानून है और ये वैपसाइट और एपस पर इसलिए लागू होता है क्योंकि आपकी एपस और वैपसाइट जो है वो सिर्फ पाकिसान ये कि इंडिया के अंदर यूज नहीं होती हूँ वो हर कंट्री में आपका कोई भी परोड़क्ट यूज किया जा सकता है इसलिए दोस्तों ये जो Google की टार्मग येकर कडिशन है आप पर फ힌 लागू होती है दोस्तों अगर आप जानना चाहते है कि इन टार्मग येकर चिया है और क्या चेंजिस किये हैं Google ने और क्या क्या आपको करना चाएए तो दोस्तों आप सिंपली यहां पर चेक कर सकते हैं EU User Consent Policy are being updated Updated पर कलेक करके भी चेक कर सकते हैं और यहां पर भी कलेक करके आप चेक कर सकते हैं यहां पर कलेक करेंगे तो Google ने जो अफडेल लाई होगी वो आपको बताई जाएगा और यहांपर klick करेंगे तो जो user data pick करने की जो policies हैं वो आपको बताई जाएगी तो दोस्तों आप चेक कर सकते हैं अगर आप एक app developer है या आपकी एक website है और आप data user का collect करते हैं आप चेक कर सकते हैं कि उसका क्या क्या आप इस्तमाल कर सकते हैं और क्या क्या नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों मैं अमीद करता हूँ आज के हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये बात आपको कलियर हो गई होगी कि GDPR क्या है और इसका क्या आपके किसी चैनल या वैब साइट पर कोई असर हो सकता है या नहीं तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसांद आई हो और इससे कुछ सिखने को मिला हो तो फलीज अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कार देजिएगा और फाइनली दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा टेक केर और अनला हाफिज